उड़ानें हो गई है रद्द, बाजार हो गए हैं बंद, स्कूलों की कर दी गई है छुट्टी। चीन ने जारी कर दिया है हाई अलर्ट। चीन में ऐसा क्या हुआ है कि मच गया है हाहाकार, जानेंगे चीन में क्या चल रहा है। तो वहीं दूसरी तरफ आखिर किस डर से जिनपिंग g20 में शामिल नहीं होगा, जानेंगे क्या है मामला। जियोपॉलिटिक्स में धमाल मचा हुआ है, आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। ऐसा है कि चीन को ना, या फिर ये कहें कि अक्सर ऐसा लगता है कि अपुनिच भगवान है, और ऐसा सोचकर जिस तरीके से उसने किया है उसका उत्तर अब मिलना शुरू हो गया है। आपको बता दें, g20 की मीटिंग में जिनपिंग शामिल होंगे कि नहीं होंगे इसको लेकर दुविधा है, और निन्यानवे दशमलव नौ प्रतिशत ये तो पक्का हो गया है कि शामिल नहीं होने वाले हैं। निन्यानवे दशमलव नौ प्रतिशत के पीछे एक डर भी है कारण, और कहा जा रहा है कि चीन ने अभी तक शी जिनपिंग के भारत दौरे पर आधिकारिक तौर पर हामी भी नहीं भरी है। अगर पुष्टि हो जाती है तो इसका मतलब है रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के बाद ये दूसरे नेता होंगे g20 की शिखर सम्मेलन में शामिल नहीं होंगे। कारण अगर निकाला जाए तो कहते हैं ना, जब कर नहीं तो डर काहे का। आपने अगर कुछ गलत नहीं किया है तो फिर डर किस चीज का, सामना करने में कोई दिक्कत नहीं होती है। लेकिन अभी एक के बाद एक जिनपिंग शायद ये कहें कि जैसे हालात चल रहे हैं उस हालात में इनका विदेश नीति एकदम चूर-चूर हो गया है और क्या करना है इन्हें खुद ही समझ में नहीं आ रहा है। अपने आप को ताकतवर दिखलाना है, अपने आप को कमजोर दिखलाना है, दोस्ती की बात करनी है, दुश्मनी की बात करनी है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। पिछली बार जब ब्रिक्स सम्मेलन में शी जिनपिंग और पीएम मोदी की एक छोटी सी मुलाकात हुई चलते चलते, तो इसमें दोनों देशों के विदेश मंत्रालय ने एक दूसरे के ऊपर बात भी कह दी। चाइना ने कहा कि भारत ने रिक्वेस्ट किया था द्विपक्षीय मीटिंग का, भारत ने साफ कह दिया जी नहीं, हमने ऐसा कुछ नहीं किया था। अब समझ लो आप कि पहला बिंदु तो ये हो गया, भारत और चीन के संबंध लगातार बिगड़ते जा रहे हैं और ऐसा नहीं है कि संभलने का कुछ भी उपाय दिख रहा है। जिनपिंग देश पहुंचता है और देश पहुंचने के बाद जिनपिंग एक नया मैप के लिए हाँ कर देता है और ये नया अधिकारी जो भारत के कई इलाकों को अपना बताता है और भारत छोड़िए रूस का भी हड़प लिया और दक्षिण चीन सागर को भी हड़प लिया, ताइवान को भी हड़प लिया। उन्होंने खुद ब खुद 11 से 12 दुश्मन जो सोए हुए थे उनको जगा दिया, जागो जागो हम अभी भी जिंदा हैं और हम वैसे ही हैं। इस मुद्दे को लेकर कितना बवाल बढ़ गया है इसका अंदाजा आप ऐसे लगाइए कि एक एक करके सारे देश जिनके इन्होंने जमीन को अपना दिखाया है वो निकलकर सामने आ रहे हैं और रिजेक्ट कर रहे हैं इस मैप को। आप जरा सोचिए, g20 में उनमें से अधिकतर देश भी हैं जो इस मीटिंग में बैठे रहेंगे। अब जिनपिंग क्या ऐसे हालात में आएगा? एक और बड़ा कारण है, और वो बड़ा कारण क्या है तो आपको बता दें, वो बड़ा कारण है जो बाइडेन का इस g20 मीटिंग में होना। राष्ट्रपति जो बाइडेन इस मीटिंग में आ रहे हैं और जो बाइडेन इस मीटिंग में आ रहे हैं, भारत के साथ कई द्विपक्षीय मुलाकातें भी होनी है, मीटिंग भी होनी है। तो वहीं दूसरी तरफ जिनपिंग को ऐसा लगता है कि भारत और चीन तनाव के कारण शी जिनपिंग को g20 में गर्मजोशी से स्वागत नहीं मिलेगा। वहीं इस g20 मीटिंग में अमेरिका, जापान, दक्षिण कोरिया के साथ एक चीन विरोधी खेमा भी बन रहा है। माना जा रहा है कि g20 से दूरी बनाने का फैसला खुद की इज्जत को बचाने के लिए किया गया होगा। मैंने पहले ही कहा, जब कर नहीं तो डर काहे का। आप गलत हैं तो आप डरते हैं उस मीटिंग में आमने सामने बैठने से। खैर, जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है ना, तो वहीं दूसरी तरफ एक और बहुत बड़ी समस्या खड़ी हो गई है चाइना के सामने। माओ ने शुरुआत किया, एक तिकड़मी तरीके से दिमाग लगाया। उनकी अल्प बुद्धि देखिए। माओ का समय था, चाइना में लगभग सब कुछ ठीक चल रहा था, पर अचानक से चाइना के कुछ लोग शिकायत करते हैं माओ के पास कि टिड्डों ने परेशान करके रख दिया है, चूहों ने परेशान करके रख दिया है, गौरैया ने परेशान करके रख दिया है, ये हमारी फसलें खा जाते हैं। और माओ ने क्लीन ऑल का एक मिशन जारी कर दिया, जहां गौरैया देखो उसको मार दो, जहां टिड्डे देखो उसे मार दो, चूहों को मार दो। और ये अभियान चलने लगा। इस अभियान का सबसे उल्टा असर पड़ा, फसल चक्र तबाह हो गया। और जब फसल चक्र तबाह हो गया, चाइना के अंदर भूखमरी के हालात हो गए, जमीनें उस तरीके से उपजाऊ नहीं रह गई और उत्पादन फसलों का, अनाजों का कम हो गया। अब जब जनता भड़कती तब माओ ने ये ऑर्डर दे दिया कि चलो जो भी पशु पक्षी मिलते हैं उसे खाओ। अभी जो आप देखते हैं ना कि चाइना में कुछ भी पका कर खा लेते हैं, वो सब उसी का नतीजा है। कैसे अपने ही पैर में कुल्हाड़ी मारी जाती है, ये चीज बता दिया था माओ ने। अब उससे अगला जो जिनपिंग ने किया है वो भी दिख रहा है। पूरी तरीके से प्रकृति का दोहन जिसे करना कहते हैं ना, वो किया है चाइना ने। और अब समय आ गया है सारी चीजों का भुगतान करने के लिए। और आपको बता दें, इस वक्त चीन ने हाई अलर्ट जारी कर दिया है। चीन ने हांगकांग, गुआंगडोंग जाने वाली सभी उड़ानों को रद्द कर दिया है। इसके अलावे स्कूल, व्यवसाय, बाजार सबको बंद करने का आदेश दे दिया है। लोगों को कहा है घर के अंदर रहो, बाहर नहीं निकलना। लोगों से ये भी कहा कि जो जरूरी चीजें हैं उसे खरीद लो, खरीद कर स्टॉक रखो और हर चुनौती के लिए तैयार रहो। आखिर ऐसी कौन सी चुनौती आ रही है? तो आपको बता दें, कहा जा रहा है अब तक के इतिहास का सबसे शक्तिशाली साओला चक्रवात और इसकी रफ्तार कितनी है? 200 किलोमीटर प्रति घंटा। अब ये जो चक्रवात है, ये चक्रवात चोट कहाँ दे रहा है वो ध्यान से देखिए। हांगकांग, गुआंगडोंग, उसके तरफ ये बढ़ रहा है प्रकृति का कहर। और ये दोनों ही चाइना के सबसे बड़े औद्योगिक शहरों में माने जाते हैं। साओला से बचने के लिए 8 लाख लोगों को सुरक्षित जगहों पर पहुंचाया गया है। गुआंगडोंग में स्कूलों को बंद कर दिया गया है। चीन में गर्मी की छुट्टियों के बाद शुक्रवार को स्कूल खोला जाना था, लेकिन तूफान के कारण इस फैसले को अनिश्चित काल के लिए टाल दिया गया है। हांगकांग में लगभग 460 उड़ानें रद्द हो गई है। हवाई अड्डे में 300 से अधिक लोग फंसे हुए हैं। 75 लाख की आबादी वाले हांगकांग में तूफान की सबसे ज्यादा बड़ी चेतावनी दी गई है। कहा जा रहा है इसकी स्पीड सबसे ज्यादा होगी, लोग मजबूत घरों में रहें। हांगकांग में बहुत बड़ी तबाही का अंदाजा लगाया जा रहा है। कहा जा रहा है कि जो तूफान की लहरें होंगी ना, वो लहरें लगभग 3 मीटर ऊंची होंगी, यानी कि 10 फीट अधिकतम जल स्तर पहुंचेगा। और समझ लीजिए कि ये कैसा तूफान होगा और कितना खतरनाक होगा। यही हाल गुआंगडोंग में भी है। और आपको बता दें, गुआंगडोंग जहां पचासी हजार मछली पकड़ने वाले नावों को वापस से बंदरगाह में बुला लिया गया है। 17 मिलियन से अधिक की आबादी वाले शहर शेनझेन, यहाँ पर सब कुछ बंद कर दिया गया है और उसके आसपास के हवाई अड्डों की सैकड़ों उड़ानें रद्द कर दी गई हैं। वैसा ही हाल मकाऊ का भी है। तूफान आकर चला जाएगा और बहुत बड़ी तबाही छोड़ कर जाएगा चाइना के लिए। खैर, इन सब मामले में आपकी क्या राय है कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।